मान ज्ञात करें। प्रश्न चालीस, दो हज़ार अठहत्तर दशमलव छः एक को भाग देना है पाँच सौ उनासी से। तो प्रश्न चालीस, पाँच सौ उनासी से भाग देना है दो हज़ार अठहत्तर दशमलव छः एक। तो पाँच सौ उनासी है, यहाँ पे क्या है दो हज़ार अठहत्तर, तो देखिए पाँच सौ चौक दो हज़ार होता है, लेकिन उनासी है तो तीन ही बार में लगेगा। तो पाँच सौ उनासी तिया कितना होता है हम गुना करके देख लेंगे। नौ तिया सत्ताईस, सात सात इक्कीस और दो तेईस, पाँच तिया पंद्रह दो सत्रह, सत्रह सौ सैंतीस। तो इसको हम यहाँ पे लिखेंगे। आठ में सात गया एक, सात में से तीन गया चार, दस में से सात गया तीन, तीन सौ इकतालीस आया। अब छः को उतारेंगे तो छः के पहले दशमलव है, तो देखिए तीन बार में हम लगाए थे एक हज़ार सात सौ सैंतीस, तो तीन यहाँ पे लिखेंगे। पाँच सौ उनासी तिया एक हज़ार सात सौ सैंतीस आया, तो तीन यहाँ पे लिख लेंगे। उसके बाद अब देखिए छः को उतारेंगे तो छः के पहले दशमलव है तो हम यहाँ पे दशमलव दे देंगे। तो अब छः को उतारेंगे तो हो गया तीन हज़ार चार सौ सोलह। तो देखिए पाँच सौ छः तीन हज़ार होता है, लेकिन चार सौ सोलह है तो पाँच ही बार में लगेगा। तो पाँच सौ उनासी गुना पाँच करके देखते हैं कितना आता है। नौ पचे पैंतालीस, सात पचे पैंतीस, चार उनचालीस, पाँच पचे पच्चीस, तीन अट्ठाईस, दो हज़ार आठ सौ पंचानवे। तो अब यहाँ पे हम लिखेंगे दो हज़ार आठ सौ पंचानवे, ठीक है। छः में से पाँच गया एक, तो पाँच बार में हम लगा रहे हैं तो यहाँ पे पाँच लिखेंगे। ग्यारह में से नौ गया दो तीन, तेरह में से आठ गया पाँच, ये हो गया दो में से दो गया शून्य। तो अब छः उतर चुका है तो अब एक को उतारेंगे, ठीक है। तो हो गया पाँच हज़ार दो सौ ग्यारह। तो पाँच सौ गुने दस पाँच हज़ार होता है तो नौ बार में लगेगा, ठीक है, क्योंकि पाँच सौ उनासी है तो पाँच सौ उनासी गुना नौ, नौ नौ इक्यासी, नौ सत्ते तिरसठ, आठ इकहत्तर, नौ पचे पैंतालीस, सात बावन, पाँच हज़ार दो सौ ग्यारह। तो यहाँ पे नौ लिखेंगे और पाँच हज़ार दो सौ ग्यारह। देखिए पूरा पूरी लग गया है, यानी कितना है इसमें तीन हज़ार, ये माफ़ कीजिए तीन दशमलव पाँच नौ इसका उत्तर, यानी इसका भागफल। तो इस तरह हम इसको हल कर लेंगे। प्रश्न इकतालीस, इकतालीस में है आठ हज़ार एक सौ सत्तर से भाग देना है चार सौ इकतीस दशमलव तीन सात छः। आठ हज़ार एक सौ सत्तर से भाग देना है किसको, चार सौ इकतीस दशमलव तीन सात छः। तो यहाँ पे देखिए चार सौ इकतीस तो लगेगा नहीं आठ हज़ार एक सौ सत्तर से, तो अगर तीन भी मिला दें तो तीन दशमलव के बाद है, इसलिए यहाँ पे पहले हम दशमलव दे देंगे और दशमलव के पहले शून्य। तो देखिए चार हज़ार तीन सौ तेरह भी नहीं लगेगा, इसको भी अगर मिला दें साथ में तीन को भी तो चार हज़ार तीन सौ तेरह होगा, तो जो भी नहीं लगेगा इससे। तो अब सात को यहाँ पे देखिए सात में मिला देंगे तो इसके लिए एक शून्य देंगे यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि दशमलव के बाद दूसरा अंक को भी मिला रहे हैं साथ में, तो उसके बदले एक शून्य देंगे। अब देखिए तैंतालीस हज़ार एक सौ सैंतीस ये पूरा लगेगा, तैंतालीस हज़ार एक सौ सैंतीस, तो आठ हज़ार एक सौ सत्तर से तैंतालीस हज़ार एक सौ सैंतीस कितना बार में लगेगा, देखिए आठ हज़ार मान लीजिए कि आठ हज़ार है तो आठ पचे चालीस यानी चालीस हज़ार, तो पाँच बार में लग जाएगा, तो हम यहाँ पे पाँच लिखेंगे, ठीक है। अब देखिए पाँच से इसको गुना करते हैं तो पाँच गुने शून्य शून्य, आठ सते छप्पन, तो देखिए शून्य गुने पाँच शून्य हुआ, सात पचे पैंतीस होगा। देखिए हम माफ़ कीजिए यहाँ पे छः हम लिख दिए थे, सात पचे पैंतीस, तो यहाँ पे हम पाँच लिखेंगे, ठीक है, और पाँच गुने एक पाँच, तो यहाँ पे लिखेंगे देखिए सामने सामने, फिर आठ पचे चालीस, तो कि, कितना आ गया चालीस हज़ार, तो सात पचे पैंतीस, हाथ में रहा तीन, तो देखिए पाँच पाँच गुने एक पाँच, पाँच तीन आठ हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे तो चालीस हज़ार आठ सौ पचास आ जाएगा। आठ हज़ार एक सौ सत्तर गुना पाँच, देखिए आठ हज़ार एक सौ सत्तर गुना पाँच कितना आएगा, चालीस हज़ार आठ सौ पचास, ठीक है। तो इसको हम लिख दिए यहाँ पे, अब घटा देंगे तो सात में से शून्य गया सात, तेरह में से पाँच गया आठ, ये हो गया दस, दस में से आठ गया दो, ये हो गया दो, और देखिए यहाँ पे शून्य आ गया, कितना आ गया दो हज़ार दो सौ सतासी। तो अब दो हज़ार दो सौ सतासी तो लगेगा नहीं आठ हज़ार एक सौ सत्तर से, तो छः को उतारेंगे यहाँ पे, तो अब हो गया बाईस हज़ार आठ सौ छिहत्तर। तो अब देखिए कितना बार में लगेगा, तो आठ हज़ार तिया चौबीस हज़ार होता है, यानी दो बार में लगेगा, तो हम यहाँ पे दो लिखेंगे। अब देखिए दो से गुना कर रहे हैं तो शून्य गुना दो शून्य, सात गुना दो सात दूनी चौदह, हाथ में रहा एक। अब देखिए दो गुना एक दो, दो एक तीन, आठ दूनी सोलह, तो इसको घटाएंगे तो छः में से शून्य गया छः, सात में से चार गया तीन, आठ में से तीन गया पाँच, बारह में से छः गया छः, यहाँ पे शून्य आ गया। कितना आ गया? छः हज़ार पाँच सौ छत्तीस। अब देखिए छः हज़ार पाँच सौ छत्तीस आठ हज़ार एक सौ सत्तर से नहीं लगेगा, तो दशमलव दिया हुआ है तो एक शून्य हम दे सकते हैं यहाँ पे, तो कितना हो गया? पैंसठ हज़ार तीन सौ साठ। तो आठ हज़ार गुना आठ, मान लीजिए आठ हज़ार है तो आठ हज़ार गुना आठ चौंसठ, छः हज़ार चा चौंसठ हज़ार। देखिए आठ हज़ार गुना आठ कितना हो जाएगा? चौंसठ हज़ार, यानी आठ बार में अब लग जाएगा ये, तो हम आठ लिखेंगे यहाँ पे। तो आठ गुने शून्य शून्य, आठ सते छप्पन, हाथ में रहा पाँच, आठ पाँच तेरह, हाथ में रहा एक, आठ आठ चौंसठ, एक पैंसठ। देखिए पूरा पूरी ये लग चुका है। तो इसका उत्तर कितना आ गया? इसका उत्तर आ गया शून्य दशमलव शून्य पाँच दो आठ, शून्य दशमलव शून्य पाँच दो आठ, यानी भागफल आ चुका है शून्य दशमलव शून्य पाँच दो आठ। प्रश्न बयालीस, बयालीस में छः सौ तिहत्तर से भाग देना है दशमलव शून्य शून्य एक नौ पाँच एक सात, ठीक है। तो देखिए इसको लगाना है, छः सौ तिहत्तर से किसको भाग देना है? दशमलव शून्य शून्य एक नौ पाँच एक सात, ठीक है। अब देखिए दशमलव पहले ही दशमलव दे दिया है तो हम भी यहाँ पे दशमलव दे देंगे, और दशमलव के पहले शून्य देते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन में नहीं दिया है, क्या पता क्यों नहीं दिया, ठीक है। शून्य दशमलव हो गया यहाँ पे। अब देखिए शून्य शून्य तो लगेगा नहीं, पहला पहला अंक तो लगेगा नहीं शून्य, तो उसके बदले हम शून्य देंगे। दूसरा अंक भी नहीं लग रहा है, उसके बदले भी शून्य देंगे। तीसरा अंक एक है तो एक इससे तो लगेगा नहीं, तो उसके बदले भी शून्य देंगे। चौथा अंक उन्नीस हो गया पूरा मिला के, तो ये भी नहीं लग रहा है, तो उसके बदले भी। पांचवा अंक पाँच हो गया यानी एक सौ पंचानवे, देखिए पांचवा अंक मिला के एक सौ पंचानवे हुआ, तो ये भी नहीं लग रहा है इससे, तो उसके बदले भी एक शून्य देंगे, ठीक है। अब चौ छठा अंक कितना हो गया? एक हज़ार नौ सौ इक्यावन मिला के, छठा अंक मिला के हो गया एक हज़ार नौ सौ इक्यावन, तो अब लग जाएगा। कितना बार में लगेगा? छः तिया अठारह होता है, देखिए छः सौ है तो छः तिया अठारह यानी अठारह सौ, लेकिन यहाँ पे तिहत्तर है तो दो ही बार में लगेगा, तो हम यहाँ पे दो लिखेंगे। तो तीन गुने दो छः, तीन दूनी छः, सात दूनी चौदह, हाथ में रहा एक, छः दूनी बारह, एक तेरह, एक हज़ार तीन सौ छियालीस। ग्यारह में से छः गया पाँच, चार में से चार गया शून्य, नौ में से तीन गया छः, कितना आया छः सौ पाँच। अब ये सात को उतारेंगे, ठीक है, तो आ गया छः हज़ार संतावन, छः हज़ार संतावन। अब कितना बार में लगेगा, तो छः से देखिए छः सौ से नौ दस बार में होगा छः हज़ार, लेकिन तिहत्तर है, छः सौ तिहत्तर है तो नौ बार में लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे नौ लिखेंगे और देखिए नौ तिया सत्ताईस, हाथ में रहा दो, सात दो नौ सते तिरसठ और दो पैंसठ, हाथ में रहा छः, नौ छक चौवन छः साठ। तो ये पूरा पूरी कट चुका है, इसका उत्तर आ गया, यानी भागफल शून्य दशमलव शून्य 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 दो नौ, ठीक है। ये हो गया देखिए इसका उत्तर। तो जितना अंक नहीं लगेगा उतना शून्य देंगे, ठीक है, और जहाँ से लगना शुरू होगा वहाँ से फिर लगाएंगे। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच अंक तक नहीं लग रहा था तो पाँच शून्य हम दे दिए दशमलव के बाद, एक दो तीन चार पाँच, और ये छठा अंक देखिए लग रहा है जाके, यानी एक हज़ार नौ सौ इक्यावन लग रहा था पूरा, तो ये छठा अंक हुआ। तो आप दो से लगाएंगे, ठीक है। तो इस तरह हम इस तरह का सवाल हल करते हैं। प्रश्न तैतालीस, तैतालीस में है तैतालीस भागा तिरपन हजार दो सौ इक्यावन, तिरपन हजार दो सौ इक्यावन दशमलव छः तीन, तिरपन हजार दो सौ इक्यावन दशमलव छः तीन। तो तैतालीस से लगाना है, तो देखिए तिरपन लग जाएगा एक बार में, तो पहले हम एक बार में लगा देंगे। तीन में से तीन गया शून्य, पाँच में से चार गया एक, अब दो को उतारेंगे तो एक सौ दो हो गया, तो तैतालीस दूनी, अब दो बार में लगाएंगे तो देखिए तीन दूनी छः, चार दूनी आठ, छियासी, बारह में से छः गया छः, नौ में से आठ गया, देखिए बारह में से छः गया छः, ये हो गया नौ, नौ में से आठ गया एक, ये हो गया शून्य, यानी सोलह आ गया। अब पाँच को उतारेंगे तो हो गया एक सौ पैंसठ, तो चालीस चौक एक सौ साठ होता है, लेकिन तैंतालीस है तो इसीलिए हम तीन बार में लगाएंगे। तो तैंतालीस दिया, तीन तिहाई नौ, चार तिहाई बारह, कितना आ गया नौ, पंद्रह में से नौ गया छः, ये हो गया पाँच, पाँच में से दो गया तीन, देखिए छत्तीस। अब एक को उतारेंगे तो तीन सौ इकसठ, तो नौ चौक छत्तीस होता है, ठीक है। देखिए चालीस है तो नौ चौक छत्तीस, तो आठ से लगाएंगे क्योंकि तैंतालीस है, तो यहाँ पे लिखेंगे आठ, आठ तिया चौबीस, हाथ में रहा दो, आठ चौक बत्तीस और दो चौंतीस, ग्यारह में से चार गया सात, पाँच में से चार गया एक, आ गया यहाँ पे सत्रह। तो अब छः को उतारेंगे तो छः के पहले दशमलव है तो यहाँ पे भी हम दशमलव दे देंगे, ठीक है। छः को उतारेंगे, देखिए एक सौ छिहत्तर हो गया। तो देखिए चालीस चौक होता है एक सौ साठ, तो चार बार में लगेगा, तो यहाँ पे हम चार लिखेंगे। तो तैतालीस चौक चार तिया बारह, हाथ में रहा एक, चार चौक सोलह, एक सत्रह, एक सौ बहत्तर। देखिए छः में से दो गया चार, चार आ गया। अब तीन को उतारेंगे, ठीक है, ऊपर से देखिए तीन को उतारेंगे तो तैतालीस कितना बार में लग जाएगा, एक बार में। तो तैतालीस गुने एक तैतालीस, ये पूरा पूरी लग गया है। तो यानी इसका भागफल कितना आ गया, एक हज़ार दो सौ अड़तीस दशमलव चार एक, ठीक है, यानी इसका उत्तर आ चुका है। तो इस तरह हम प्रश्न तैतालीस भी हल कर लेंगे।